प्रश्न चौदह का पहला, मोहनलाल अपनी संपत्ति का एक बटा चार अपने पुत्र के लिए तथा एक बटा पाँच अपनी पुत्री के लिए तथा शेष अपनी पत्नी के लिए छोड़ गए। यदि उनकी पत्नी का हिस्सा तैंतीस हजार रुपया था तो मोहनलाल के पास कितनी संपत्ति थी? प्रश्न चौदह का पहला, तो लिखेंगे माना कि माना कि मोहनलाल माना कि मोहनलाल के पास मोहनलाल के पास कुल संपत्ति कुल संपत्ति थी एक्स रुपया। क्या मान लेंगे कि मोहनलाल के पास कुल संपत्ति थी एक्स रुपया। अब लिखेंगे प्रश्न से, प्रश्न से क्या कह रहा है? कह रहा है मोहनलाल अपनी संपत्ति का एक बटा चार यानी एक बटा चार गुना एक्स किसको दिया? पुत्र के लिए, तो इसको फिर जोड़ का चिन्ह देंगे। फिर एक बटा पाँच अपनी पुत्री के लिए, तो एक बटा पाँच गुना एक्स यानी अपनी संपत्ति का एक बटा पाँच हिस्सा किसको दिया? पुत्री को, तथा शेष अपनी पत्नी के लिए छोड़ गए। तो शेष अपनी पत्नी के लिए छोड़ गए, तो पत्नी का हिस्सा कितना है? तैंतीस हजार, तो तैंतीस हजार जोड़ देंगे इसमें और बराबर कर देंगे एक्स, यानी कुल संपत्ति एक्स माने हैं तो कुल बराबर हो जाएगा। तो पुत्र को इतना दिया, पुत्री को इतना दिया है और अपनी पत्नी को इतना तैंतीस हजार रुपया, तो तीनों को जोड़ेंगे तो कुल संपत्ति के बराबर हो जाएगा, यानी कुल संपत्ति को हम एक्स माने हैं। अब देखिए इसको हल कर देते हैं, तो एक बटा चार गुना एक्स यानी एक्स बटा चार जोड़ एक बटा पाँच गुना एक्स यानी एक्स बटा पाँच, एक्स को इस तरफ लाएंगे तो माइनस एक्स हो जाएगा बराबर तैंतीस हजार को इधर ले जाएंगे तो माइनस तैंतीस हजार, इस तरह लिख लेंगे इसको, ठीक है। एक्स को सब एक साथ और तैंतीस हजार को दाएं तरफ ले जाएंगे तो माइनस तैंतीस हजार हो जाएगा।
पाँच चार का लघुत्तम, पाँच चार का लघुत्तम कितना हो जाएगा, पाँच चौक बीस, तो चार पचे बीस, तो पाँच गुना एक्स, पाँच एक्स यहाँ लिखेंगे, जोड़ पाँच चौक बीस तो चार गुना एक्स, चार एक्स माइनस बीस गुना एक्स, बीस एक्स हो जाएगा यहाँ पे, बराबर माइनस तैंतीस हजार। अब देखिए इसको जोड़ देते हैं तो पाँच चार नौ, नौ में से बीस घटाएंगे तो ग्यारह, यानी माइनस ग्यारह एक्स बटा बीस बराबर माइनस तैंतीस हजार। तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, अतः एक्स बराबर हो गया माइनस तैंतीस हजार गुना बीस बटा ग्यारह, यानी माइनस ग्यारह। ठीक है, तो ग्यारह से देखिए कट जाएगा, ग्यारह तिया तैंतीस, यानी तीन हजार बार में, यानी कितना आ गया तीन हजार गुना बीस, तीन दूना छः, छः पे चार शून्य देंगे, यानी साठ हजार आ गया एक्स बराबर। तो एक्स बराबर कितना आ गया साठ हजार। तो कुल संपत्ति देखिए आ चुका है साठ हजार रुपया। तो लिखेंगे, क्या लिखेंगे, अतः क्या पूछ रहा था कि मोहनलाल के पास कितनी संपत्ति थी, तो लिखेंगे अतः कुल संपत्ति, अतः कुल संपत्ति बराबर साठ हजार रुपया, साठ हजार रुपया। तो ये आ जाएगा इसका उत्तर। कुल संपत्ति निकालना था जो कि आ चुका है। तो इस तरह से इसको हल करेंगे। तो यहाँ पे देखिए माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है, तो प्लस में इसका उत्तर आएगा। प्रश्न चौदह का दूसरा, एक बांस का एक बटा चार हिस्सा कीचड़ में, एक बटा तीन हिस्सा पानी में और दस फुट पानी के ऊपर है, तो बा तो बांस की लंबाई ज्ञात करें। तो प्रश्न चौदह का दूसरा, तो हम लिखेंगे माना कि बांस, माना कि बांस की लंबाई है बराबर एक्स फुट, फुट में है तो एक्स फुट मान लेंगे। देखिए प्रश्न में फुट में दिया है तो इसको फुट में ही मानेंगे, यानी बांस की लंबाई है एक्स फुट, ठीक है। तो बांस की लंबाई बराबर एक्स फुट हम मान लेंगे। अब लिखेंगे प्रश्न से, कह रहा एक बांस का एक बटा चार हिस्सा कीचड़ में, यानी बांस की लंबाई को हम एक्स माने हैं तो एक बटा चार गुना एक्स कीचड़ में है, जोड़ एक बटा तीन हिस्सा पानी में है, यानी एक बटा तीन गुना एक्स, बांस को एक्स माने हैं तो एक बटा तीन गुना एक्स क्या में है, पानी में है, और दस फुट पानी के ऊपर है तो जोड़ दस कर देंगे बराबर बांस की लंबाई को हम एक्स फुट माने हैं तो बराबर एक्स लिख देंगे, यानी इतना जो है कीचड़ में है इतना हिस्सा बांस का और इतना हिस्सा हिस्सा जो है पानी में है और दस फुट पानी के ऊपर है उसका बांस का, तो तीनों को जोड़ेंगे तो किसके बराबर हो जाएगा, बांस का कुल लंबाई के बराबर। तो कुल लंबाई को हम एक्स फुट माने हैं। अब इसको हल कर लेते हैं, तो एक बटा चार गुना एक्स यानी एक्स बटा चार जोड़ एक बटा तीन गुना एक्स यानी एक्स बटा तीन जोड़ दस बराबर एक्स, इस तरह लिख लेंगे। तो देखिए एक्स बटा चार जोड़ एक्स बटा तीन, एक्स को इधर लाएंगे तो माइनस एक्स हो जाएगा, दस को इधर ले जाएंगे तो माइनस दस हो जाएगा, एक्स प्लस में है दायां तरफ तो बायां तरफ माइनस में हो जाएगा, और दस प्लस में है बायां तरफ तो दायां तरफ माइनस में हो जाएगा। लघुत्तम लेंगे तो चार तिया बारह, तो चार तिया बारह तो तीन गुना एक्स तीन एक्स जोड़ तीन चौक बारह तो चार गुना एक्स चार एक्स, बारह गुना एक्स बारह एक्स यहाँ पे हो जाएगा बराबर माइनस दस। घटाएंगे इसको, चार तीन सात, सात में से बारह गया तो पाँच, यानी माइनस पाँच एक्स बटा बारह बराबर माइनस दस। तो एक्स बराबर तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, अतः एक्स बराबर माइनस दस गुना बारह बटा माइनस पाँच। देखिए बारह भागा में है तो इधर जाके गुना में हो जाएगा, माइनस पाँच एक्स के साथ गुना में है बायां तरफ तो दायां तरफ जाके भाग में हो जाएगा, पाँच दूना दस काट देंगे, कितना आ गया दस, बारह दूना चौबीस, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा यानी बारह दूना चौबीस। तो लिखेंगे अतः अतः बांस की लंबाई, बांस की लंबाई, बांस की लंबाई बराबर 24 फुट, फुट में दिया हुआ है तो 24 फुट हो जाएगा बांस की लंबाई। तो इस तरह से इसको हल करेंगे। प्रश्न पंद्रह का पहला, एक आयताकार खेत की लंबाई चौड़ाई की दुगनी से छः मीटर अधिक है, यदि इसकी परिमाप 132 मीटर हो तो खेत की लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करें। तो प्रश्न पंद्रह का पहला, तो लिखेंगे माना कि आयताकार खेत, माना कि आयताकार खेत, अब यहाँ पे कह रहा है खेत की लंबाई चौड़ाई की दुगनी से छः मीटर अधिक है। तो देखिए आयताकार खेत की चौड़ाई, खेत की चौड़ाई, चौड़ाई को संक्षेप में इस तरह से लिखते हैं। तो माना कि आयताकार खेत की चौड़ाई बराबर एक्स मीटर मान लेंगे, एक्स मीटर, ठीक है। चौड़ाई को ही के क्यों एक्स मानेंगे, क्योंकि कह रहा है खेत की लंबाई जो है चौड़ाई की दुगनी से छः मीटर अधिक है। तो लिखेंगे अतः खेत की लंबाई यानी लंबाई बराबर कितना कह रहा है, चौड़ाई की दुगनी से, यानी चौड़ाई जितना माने है उसका दुगना से छः मीटर अधिक है, यानी जोड़ छः, दो एक्स जोड़ छः मीटर। तो देखिए लंबाई कितना हो जाएगा खेत का, दो एक्स जोड़ छः मीटर, यानी दुगना से छः ज़्यादा है, छः मीटर ज़्यादा, तो दो एक्स जोड़ छः मीटर हो जाएगा। अब कह रहा है यदि इसकी परिमाप 132 मीटर हो तो दिया हुआ है, तो लिखेंगे प्रश्न से, प्रश्न से क्या दिया हुआ है, खेत का परिमाप, खेत का परिमाप बराबर 132 मीटर।
तो खेत का परिमाप का सूत्र क्या होता है? तो खेत देखिए आयताकार है, यानी आयत का परिमाप का सूत्र होता है दो गुना लंबाई जोड़ चौड़ाई, ये होता है। तो दो गुना लंबाई जोड़ चौड़ाई बराबर कितना दिया हुआ है, 132 मीटर। ठीक है, तो खेत का परिमाप का सूत्र लगा देंगे, यानी आयताकार आयत का परिमाप का सूत्र लगाएंगे, क्योंकि खेत क्या है, आयताकार है। अब लिखेंगे दो गुना लंबाई कितना है, देखिए लंबाई को दो एक्स जोड़ छः है, तो लंबाई जग के जगह पे लिखेंगे दो एक्स जोड़ छः। चौड़ाई कितना है, चौड़ाई हम एक्स माने हैं, तो चौड़ाई एक्स लिखेंगे, जोड़ एक्स बराबर 132, इस तरह लिख लेंगे। अब दो गुना दो एक्स प्लस एक्स यानी तीन एक्स प्लस छः हो जाएगा। देखिए दो एक्स और एक्स जोड़ देंगे तो तीन एक्स बराबर एक सौ बत्तीस लिख लेंगे। अब गुना करेंगे तो दो से तीन दूना छः एक्स प्लस छः दूना बारह बराबर एक सौ बत्तीस, इस तरह लिख लेंगे। अब छः एक्स बराबर एक सौ बत्तीस माइनस बारह, छः एक्स बराबर एक सौ बत्तीस में से बारह घटाएंगे, दो में से दो गया शून्य, तीन में से एक गया दो और एक, यानी एक सौ बीस आ गया। तो x बराबर कितना आ जाएगा, अतः x बराबर एक सौ बीस बटा छः, तो छः से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, छः दूना बारह यानी बीस। तो x बराबर बीस आ गया, तो लिखेंगे अतः अतः खेत, क्या पूछ रहा था, खेत की लंबाई, तो खेत की लंबाई, खेत की लंबाई बराबर, तो खेत की लंबाई को हम कितना माने थे, दो एक्स प्लस छः, यानी दो गुना एक्स कितना आया है, बीस प्लस छः मीटर, तो कितना हो जाएगा, बीस दून चालीस, छः छियालीस, यानी छियालीस मीटर। ये आ गया खेत की लंबाई। देखिए खेत की लंबाई को हम माने थे दो एक्स प्लस छः, ठीक है, दो एक्स तो दो गुना एक्स, एक्स का मान बीस है तो दो गुना एक्स प्लस छः यानी बीस दूना चालीस छः छियालीस, और चौड़ाई चौड़ाई बराबर, तो चौड़ाई को हम x माने थे तो x बराबर 20 आ गया, यानी 20 मीटर। ठीक है, तो लंबाई हो गया खेत का 46 मीटर और चौड़ाई हो गया 20 मीटर। तो इस तरह से इसको हल करेंगे।